So hello everyone, JSSC GURUKUL आप सभी को जोहार अभिनंदन व्यक्त करता है। इस प्रकार फाइनली जिस बुक की आप लोगों की बहुत ही बेसब्री से तलाश थी, इस प्रैक्टिस सेट बुक की, तो फाइनली वह प्रैक्टिस सेट बुक आप लोगों के मार्केट में आ चुकी है। सो उसी बुक के थ्रू आज का ये पहला प्रैक्टिस सेट हम लोग इस सेशन के माध्यम से करने वाले हैं। और सबसे पहले मैं आप लोग को ये बता देना चाहता हूँ कि प्लीज़ आप लोग पीडीएफ के लिए मत बोलिएगा, चूँकि पब्लिकेशन की तरफ से ये हमें ये दिया गया है कि आप लोग पीडीएफ को इस प्रकार जो भी सोशल मीडिया चाहे जो भी टेलीग्राम हो, व्हाट्सएप हो, वहाँ पे इस प्रकार आप लोग शेयर नहीं कर सकते हैं। तो वहाँ के थ्रू पब्लिकेशन के थ्रू पब्लिकेशन के थ्रू हम लोग को ये परमिशन नहीं दी गई है कि इसका पीडीएफ देने के लिए। तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ कि आप लोगों को मैं पीडीएफ देने के लिए असमर्थ हूँ। बाकी इस, इस प्रकार वीडियो के माध्यम से कंप्लीट आप लोग के प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए जाएंगे। और आप ही समझिए, कोई भी समझिए एक जो राइटर है आखिरकार ये पुस्तक पब्लिश कर रहा है तो उसके पीछे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक कारण है कि उनकी फाइनेंशियल कंडीशन, कुछ ना कुछ जो भी पब्लिशर पब्लिश करते हैं बुक को, तो ज़रूर जाहिर सी बात है कि वे कुछ आर्थिक फाइनेंशियल को देखते हुए ही उस बुक को पब्लिश करते हैं। और समझिए आप ही उस राइटर, आप ही उस पब्लिकेशर के जगह पर होते और आप ही का वो बुक समझिए कि पीडीएफ के फॉर्मेट में इधर उधर दे दिया जाएगा, तो आपकी स्थिति आपके साथ क्या गुजरेगी आप लोग का वो तो आप समझ ही सकते हैं। इसलिए आप लोग प्लीज़ पीडीएफ के लिए फोर्स मत कीजिएगा। जहां तक मैं समर्थ हूँ, जिस प्रकार से आप लोग को ये कराया जा रहा है, आप इसी वीडियो के माध्यम से इसी प्रकार इस प्रैक्टिस सेट को अटेंड कीजिए। तो चलिए फाइनली हम लोग इस सेशन को प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न हम लोग देख पा रहे होंगे। पहला प्रश्न है, खोरठा वा साड़ा की रकम लिखल जा है। जो खोरठा में वा शब्द होता है इसको किस किस शब्द के रूप में लिखा जाता है? सो ऑप्शन यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बा, ओ और उ। अगला प्रश्न है, जकर खेचा नाय करल जाहे ओकरा की कहल जाहे? जकर खेचा नाय करल जाहे ओकरा कौन चीज कहल जाहे? तो जिसका खेचा, जिसे टुकड़ा नहीं किया जाता है उसे वर्ण कहा जाता है। यानी कि शब्द के सबसे छोटा रूप को वर्ण, और वर्ण को हम लोग क्या तोड़ सकते? तो नहीं तोड़ सकते। और हाँ, इस दौरान बहुत सारे कैंडिडेट असमंजस में है कि आप लोग का एग्जामिनेशन कब होगा, कब होगा, क्या होगा कि नहीं होगा। इसके दौरान भी यदि आप निरंतर अपनी मेहनत पर, अपने पढ़ाई पर जारी रखे हुए हैं तो निश्चित है कि आप लोग को सफलता ज़रूर मिलेगी। और हाँ, आप लोग का जो ये मनुष्य का जो लाइफ है, इस लाइफ में आपको एक समय, एक समय के दौरान आप लोगों को तो स्ट्रगल करना ही पड़ेगा। चाहे वो समय आप लोग का बचपन का समय हो, चाहे वो युवा का समय हो, चाहे वो किशोरा अवस्था, चाहे वो आप लोगों का प्रौढ़ जो बुढ़ापे का अवस्था हो। यदि आप बचपन में उस स्ट्रगल से पीछे भागते हैं तो निश्चित है कि आप लोगों को कभी ना कभी वो स्ट्रगल करना ही पड़ता है। और हर एक व्यक्ति, ये मत सोचिए कि आप पढ़ रहे हैं तो बस आप ही को स्ट्रगल करना पड़ रहा है, नहीं, जो नहीं भी पढ़ रहा है उसे भी एक समय अपने लाइफ के दौरान में स्ट्रगल करना ही पड़ेगा। तो इस बात को आप लोग गांठ बांध लीजिए। ये अभी आप लोग यदि स्ट्रगल कर रहे हैं, यदि इस दौरान यदि आप लोग अभी स्ट्रगल कर रहे हैं तो निश्चिंत है कि आने वाला आप लोग का समय बहुत ही अच्छे से गुजरेगा। हर एक व्यक्ति, चाहे आप पढ़े लिखे हो चाहे आप पढ़े लिखे नहीं हो, आप लोगों को जीवन में एक बार स्ट्रगल तो करना ही पड़ेगा। इसी सोच और इसी थॉट प्रोसेस के साथ आप लोग को निरंतर प्रयास में लगे रहना है। और हाँ, ये मत भी सोचिएगा कि जिसकी तैयारी हम लोग लगे हुए हैं कि निश्चित है वहाँ पे हम लोग को सफलता मिल ही जाएगी। सो ये कोई भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं है कि आप लोग को सफलता वहाँ पे मिल ही जाएगी, लेकिन इतना श्योर है कि वो मेहनत आप लोग का कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में ज़रूर रंग आप लोग को लाएगा। हो सकता है जिसकी तैयारी कर रहे हैं उससे बेहतर पोजीशन पर आप लोग को वही मेहनत वहाँ पे काम लाएगा। तो मेहनत करने से आप लोग को कभी भी पीछे नहीं हटना है। जो भी फील्ड हो पूरा हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगा देना है, पूरा अपने शरीर को झकझोर के रख देना है। जिस काम पर आप लोग लगे हुए हैं, पढ़ रहे हैं तो पढ़ने के दौरान अपने शरीर की हर एक कतरे कतरे बूंद को पूरा पढ़ने में लगा देना है, पूरा शरीर को झकझोर के रख देना है। इस प्रकार से आप लोग का डेडिकेशन, डेडिकेटेड वे में आप लोग को वर्क करना है। अगला प्रश्न देखते हैं, हेठे देल विकल्प में से संज्ञा शब्द छांटा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या जी होगा? नीचे जो दिए गए शब्द है इनमें से कौन सा संज्ञा शब्द है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आकाश। अगला प्रश्न देखते हैं, व्युत्पत्ति के आधार संज्ञा शब्द के कई गो भेद है। व्युत्पत्ति उत्पन्न के आधार पर, तो संज्ञा के कितने भेद है? व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के तीन भेद है। कितने? तीन भेद, यौगिक, रूढ़, योगरूढ़। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, अनकर धने अनकर धने बोड़ ना ई बाइके उनकर कौन सर्वनाम हके। इनमें से कौन सा सर्वनाम हम लोग को देखने को मिल रहा है?
तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अगला प्रश्न देखते हैं, तोर घारे को आयल हो एकर में अनठेकान सर्वनाम की आवे है। तोर घारे कोई, अनठेकान कोई, कोई यहाँ पे कोई एक निश्चित संख्या का ही बोध नहीं हो रहा है, सो यहाँ पे जो को है वो अनठेकान सर्वनाम वाचक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, खोरठा के कई गो लिंग पावल जा है, नाम बतावा। तो खोरठा में कई गो लिंग पावल जाए? तीन गो, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सभी इस प्रश्न का राइट आंसर। खोरठा में लिंग के विधान है, खोरठा में लिंग के विधान है, तो कैसन लिंग के विधान है? वास्तविक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, संज्ञा यदि आकार, संज्ञा यदि आकार उ अकारांत उ अकारांत रहे तो बहुवचन बनवे के लिए कौन प्रत्यय जुटते? जब संज्ञा का आकार उ उ अकारांत रहता है तो इसमें कौन सा शब्द जोड़ा जाता है बहुवचन बनाने के लिए? वैन शब्द जोड़ा जाता है। कौन सा शब्द? वैन शब्द। अगला प्रश्न है, खोरठा के वचन कै गो हवे है? खोरठा में वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो खोरठा में वचन दो होते हैं। कंस के मारलय कारके के पछान करा। कंस के मारलय, तो इसमें कौन सा कारक हम लोग को देखने को मिल रहा है? कर्म कारक। कौन सा कारक? कर्म कारक। अगला प्रश्न देखते हैं, ककरो पेटे लात नाय मारे के चाही, हिया पेटे में कौन कारक है? तो पेटे यहाँ पे कौन सा कारक है? ये हमारा यहाँ पे अधिकरण कारक है। और यही जो आप लोग पीडीएफ पीडीएफ करते रहते हैं वो चीज़ यहाँ पे ये काफ़ी सूटेबल है कि ककरो पेटे लात ना मारे के चाही, यानी कि जो पब्लिकेशन है किन्हीं किसी ना किसी कारणवश तो वो तो एक माइंड थॉट प्रोसेस होता ही है कि आर्थिक स्थिति को लेकर, और जिस सोच के साथ, जिस थॉट प्रोसेस के साथ वे पब्लिश करते हैं बुक को, उस पर हम लोग को किसी प्रकार का कोई बाधा नहीं डालना है। तो जितना हो सक रहा है वो आप लोग को पीडीएफ के फॉर्मेट में दिया जा रहा है। यदि आप लोग इसे स्वयं से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं आप लोग को बस यही सजेस्ट करना चाहता हूँ कि आप लोग बुक को परचेज कर लीजिए। बुक का डिस्क्रिप्शन लिंक पे फ्लिपकार्ट, यदि आप कहीं दूर सुदूर एरिया पे रहते हैं, दूसरे राज्य पर रहते हैं, तो आप लोग फ्लिपकार्ट के थ्रू इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अन्यथा आप इसी स्टेट पे रहते हैं तो किसी भी बुक स्टोर से जाके इस बुक को परचेज कर सकते हैं। अन्यथा आप लोग को यहाँ पे असमर्थ है किसी कारणवश बुक खरीदने के लिए तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, यहाँ पे आप लोग को प्रैक्टिस सेट इसी प्रकार करवाए जाएंगे। अगला प्रश्न है, बहुत पुरना जमानक बात हके, एकर में विशेषण संबंध की हके?
तो इसमें जो विशेषण संबंध है वह कौन सा है? पूर्णा। अगला प्रश्न देखते हैं, ई मोटरसाइकिल केकर लागे, ई बाइके ई कौन शब्द है कि? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सर्वनामी विशेषण। क्या चीज? सर्वनामी विशेषण। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि तोर बेटा पढ़तो तो पास करतो, ई वाक्य कौन काल के पटतेर हके? यदि तोर बेटा पढ़तो तो पास करतो, तो इसमें कौन सा हम लोग को वाक्य देखने को मिल रहा है? काल। हेतु हेतु मत भविष्य, हेतु हेतु मत भविष्य। अगला प्रश्न है, एकर में से कौन भूतकाल प्रत्यय बोधक हके? भूतकाल, तो भूतकाल ला, भूतकाल इसमें कौन सा है? ला। अगला प्रश्न यदि हम लोग देखते हैं तो अगला प्रश्न क्या है आपके समझ, कायल रंजू, कायल रंजू खूबे कांदले, ई वाक्य कांदले कौन क्रिया हके? तो कांदले यहाँ पे कौन सा क्रिया है? अकर्मक क्रिया। कौन सा क्रिया? अकर्मक क्रिया यहाँ पे कांदले है। अगला प्रश्न देखते हैं, एखन पनिया गरमावे के है, एखन पनिया गरमावे के है, एकर में गरमावे के कौन क्रिया हके? तो गरमावे के कौन सा क्रिया लागे? नाम बोधक क्रिया। कौन क्रिया? नाम बोधक क्रिया। अगला प्रश्न है, मरघटी कौन समास के पटतेर हके? जो मरघटी है या कौन सा समास का पटतेर है? तो यहाँ पे जो समास है वह समास है अपादान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास। अगला प्रश्न है, पैन कौआ कौन समास के पटतेर हके? पटतेर यानी कि उदाहरण, जो पैन कौआ है ये कौन सा समास है इसमें? तो जो पैन कौआ है यह भी तत्पुरुष समास का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, रोहित बापे के संग बाजार गेल हिया, बापे में कौन रकमे के अव्यय है? तो यहाँ बाप का जो कौन सा अव्यय देखने को मिलता है? तो संबंध बोधक अव्यय, संबंध बोधक अव्यय। अगला प्रश्न है, सबास का चौका मारले हिया सबास कौन रकमे के अव्यय लागे? तो यहाँ जो सबास है कौन रकमे का अव्यय है? विस्मयादि बोधक। अरे हे भो, ये सारे ओह वाह, ये सभी विस्मयादि बोधक है। अगला प्रश्न है, सब्बा वाच्य केकरा कहल जा है? वाच्य ककरा कहल जा है? तो वाच्य किसको कहा जाता है? जो वाच्य क्रिया के लसंगता करता रहे, जो वाच्य क्रिया के लसंगता कर्म रहे, जो वाच्य क्रिया के लसंगता भाव रहे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सभी इस प्रश्न का राइट आंसर। अगला प्रश्न है, ए के झा जी के मते वाच्य के कई गो भेद है, नाम बतावा।
तो ए के झा, डॉक्टर अजीत कुमार झा के मते वाच्य के कई गो भेद है? तो इनखर मते वाच्य के दो गो भेद है, एगो कर्ता वाच्य, एगो अड़गाही वाच्य, ए एवं बी दुइयो। अगला प्रश्न है, राम जायत चाहे मोहन जायत केकर प्रत्यय है के? रा, राम जायत चाहे मोहन जायत, तो ये विभाजक का प्रत्यय है। अगला प्रश्न है, एसो पानी बरसते, एसो पानी बरसते तो खेती होते, ई कैसन वाक्य हके? तो ई शर्तवाचक है। कैसा? शर्तवाचक है। अगला प्रश्न है, उस्कल शब्द के उल्टा शब्द छांटा। उस्कल, तो उस्कल के क्या चीज हो जाता है? उस्कल का उल्टा शब्द हो जाता है ओहरल, उस्कल का ओहरल। अगला प्रश्न है, नहियर शब्द के उल्टा शब्द छांटा। तो नहियर के ससुरार, नहियर ससुरार उल्टा शब्द। अगला प्रश्न है, खाटी कर उनार्थक शब्द लागे। खाटी उनार्थक यानी कि छोटा रूप, तो खाटी का क्या चीज हो जाएगा? खैटली हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हेठे देल विकल्प में उनवाची शब्द छांटा। उनवाची शब्द, तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या चीज हो जाएगा? खांची, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, सदानी भाषा गोछ में कौन भाषा ना है? सदानी भाषा गोछ में कौन भाषा न है? तो इनकर में संथाली भाषा ना है। अगला प्रश्न है, गजाधर महतो के मते खोरठा भाषा की उत्पत्ति कौन भाषा से भेल है? तो गजाधर महतो के मते जे खोरठा भाषा की उत्पत्ति भेल है वो मगधी प्राकृत भाषा से भेल है। कौन चीज से? मगधी प्राकृत भाषा से हेल है। अगला प्रश्न है, लोकगीत के ग्राम गीत के कहले है? लोकगीत के ग्राम गीत के कहले है? तो राम नरेश त्रिपाठी। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राम नरेश त्रिपाठी। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के मत अनुसार लोकगीत के सही माने बतावा। ककर मते? हजारी प्रसाद द्विवेदी के मतानुसार लोकगीत के सही माने बतावा। तो इनकर मत का अनुसार हो जाता है, ई गांवे के लोके के गीत हके, ई वेदिकेतर सभ्यता के वेद हवय, ई श्रुति और स्मृति हके। ऑप्शन नंबर ई डी सभे। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ई सभे हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिहा आगू कौन रस्म पूरा करल जाए? तो बिहा के जो आगू कौन सा रकम रस्म किया जाता है? लगन का रस्म पूरा किया जाता है। लगने के पहरे जेनी सब बैठ के कौन गीत गावे है? लगन के समय जो जेनी सब औरत सब होती है वो कौन सा गीत गाती है? मंगल गीत। कौन सा गीत? मंगल गीत।
मर्द बेटा हिया जेनी बेटी के दोस्ती जोरावे के बेरा कौन गीत गावल जा है? मर्द बेटा या जेनी बेटी के दोस्ती जोरावे के बेरा कौन गीत गावल जा है? तो सहियारी गीत गावल जा है। जेनी बेटी अपन सहिया के कोहो हत, अपन सहिया के काची कोहत? सहियान फूली, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, ए एवं बी दुइयो कोहो हत। अगला प्रश्न है, बोनवा फूललै धोवैया फुलवा बोनवा इंजोर भेलै हो, मैया के कोखिया से बेटिया बेटवा जन्मलै अंगना इंजोर भेलै हो। ई गीत केकर जन्मे के लेतारे गावल जा है? तो ई गीत बेटी और बेटा यानी कि दुइयों के जन्मे के लेतारे ई गीत के गावल जा है। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन जोखाय के मुस्लिम बाट सब मंगल गीत गावो हथिन? तो मंगल गीत ये मुस्लिम सब बाट गाया जाता है जन्म संस्कार के समय। करम परब कौन महीना के मनवल जा है? तो करम परब भादो एकादशी के इंजोरिया रात के मनवल जा है। अगला प्रश्न है, धान के बाली से गाय गरु के सजाए के माला पहनावेल जा है और खूटल जा है, जेकरा कहल जा है? तो एकरा कौन चीज कहल जा है? सटाऊ। क्या चीज? सटाऊ कहल जा है। बुनबै तेलहन दाना रोपबै गाना, इहो तेल गुरे बनै पकवान, हम बनब किसान। खाली ठावे के उत्तर छांटा। तो जो रोपबै, रोपबै यानी कि काची रोपबै? तो कतारी रोपबै, कतारी रोपबै। ये खाली स्थान के स्थान पर ये हो जाएगा। बुनबै तेलहन दाना रोपबै कथारी गन्ना, कतारी गन्ना। अगला प्रश्न है, जोन गीत से छुआ सभिन के टवान भेटा है ओकरा कहल जा है? जेकर में छुआ सभिन के टवान भेटा है ओकरा बाल गीत कहल जाए। हमनी सब एक, हमनी सब एक कौन भावे के कविता लागे? तो हमनी सब एक है, ये कौन भाव का कविता है? देशभक्ति कविता। कौन सा? देशभक्ति कविता। अगला प्रश्न है, साधनाक धरती हमनी फुटवी सुंदरेक सुंदर फूल, ई पाता की फरिच हवी है। तो इस पाता से क्या चीज फरिच होता है? भारत देश खुशहाली परसावे के।
देसे भाईचारा परसावे के, देसे के वातावरण के सुंदर बनवे के, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सभी इस पांता से फुरछाता है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं तो कवि सुकुमार जी, क्या जी? कवि सुकुमार जी कौन विचार के लायत मारे के सलाह देल हत? भेदभाव, छुआछूत, धार्मिक मतभेद, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सभे के। अगला प्रश्न है बजर तरी तन केकर है? तो बजर तरी तन किसका है? जवान कर और किसान कर, यानी कि दोनों। जो देश का जवान होता है, सिपाही होता है, देश का जो किसान होते हैं, ये दोनों के शरीर क्या चीज होते हैं? बज्जर के तरी होते हैं और इनका शरीर है जो कि वो काफ़ी मजबूत होता है। ये समझिए देश की एक नींव है, देश की एक रीढ़ की हड्डी साबित के रूप में होती है। अगला प्रश्न है, आर पानोरी जी तितकी बराय के छुआ पुता के रगवल हला, ई केकर लिखल कविता लागे? तो ये किसका लिखा हुआ कविता है? ए के झा। अगला प्रश्न है, लता मंगेशकर के सेरा कवि केहेक में कवि जी केकर ऊपरे फिंगाठी करल है? तो कवि ककर ऊपरे फिंगाठी करल है? गवैया कवि के पसंद करवैया ऊपर। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, महुआ के तेले कवि जी छाके के बात कर ले हथिन? तो काची छाके के बात कर लेथिन? घाटरा रोटी और बारह रोटी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी दोनों। अगला प्रश्न है, रूसल भोला कविता लागे। जो रूसल भोला कविता है यह क्या चीज है? तो यह एक प्रकार का फिंगाठी है। जे डरे सेहे मरे, जे डरे सेहे मोरे, निडर लोग नाही हरे, ई टोना कौन कविता के लागे? तो ई टोना कौन सा कविता का है? मेढ़ और मानुष कविता का। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, कवि देशे के हिते ककर से आस करो है? तो कवि देश का हित किससे आस करते हैं? तो ये जुआन से, जो जवान होते हैं, सैनिक होते हैं, उनसे ये आस करते हैं। लेपदावे के कायन घर में कायन कर माने हेवत। लेपदावे कायन घर में, इसमें लेपदावे का अर्थ क्या चीज होता है? तो इसका अर्थ होता है बदला लेवे के भाव, बदला लेवे के मने ठांझे के मारने की प्रतिद्वंदिता, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस सभी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, करम परबे कौन रकमे के गीत गावल जाए? तो करम परब में कौन सा गीत गाया जाता है? नेगे के गीत, रिझ रांगे गीत, झूमर गीत, ऑप्शन नंबर डी इस सभी। तो इस सभी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
बड़ी कठिन धनी बोना के डहरा, हंसते खेलते संगी बीतते डहरा, गाला मारब सैया हमिन हिया भोर, ई पंगत कौन गीते के लागे? तो ये पंगत कौन सा गीत का है? बोने पाकलै सैया कोयर, इस गीत का ये पंगत है। हरियर बोने शोभे झरे कहीं झरना, झार बोने गीत गूंजे गूंजे घर के अंगना, ई पंगत कौन गीते के लागे? तो ये है सोहन लागे रे गीत का। अगला प्रश्न है, कति सुंदर छोटा नागपुर गीते कौन समस्या देखवल गेल है? तो कते सुंदर छोटा नागपुर गीते इसमें रोजगार के लेल पलायन कर समस्या के देखवल गेल है। अगला प्रश्न देखते हैं, सिक्सटी प्रश्न, हमर भारत महान रे केकर लिखल गीत लागे? तो ये जो हमर भारत महान रे ये किसका लिखा हुआ गीत है? अंबुज कुमार का ये लिखा हुआ गीत है। अगला प्रश्न है, सुगा हमने के साधे के बहिन लागी, हिया साधे के माने की हते? तो यहाँ साधे के माने होता है मांगल छांदल। क्या जी? मांगल छांदल। रसे रंगे डूबल साँढ़ नियर के घूरे लागल हलै। रसे रंगे डूबल साँढ़ नियर के घूरे लागल हलै। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या चीज हो जाएगा? चमटू। बूढ़ा बूढ़ी आर सात पीठा लोक कथा के संकलन करता के लागे? तो बूढ़ा बूढ़ी सात पीठा के संकलन करता है दिनेश कुमार दिनमणि। गुदपुच्चू रानी और कौआ लोक कथा जोड़वैया हत। तो गुदुपुच्चू रानी ये बंसीलाल बंसी इसके जोड़वैया हत लोक कथा के। कमनिहार गोरखिया किले गाछे चढ़ के नुकाय गेल हले। तो लेरू फेटाइन के माय गुलेन के डर से वो गाछ ऊपर चढ़ के लुकाय गेल हले। बूढ़ी नाती कते बछरे हले? बूढ़ी का जो नाती था वो कितना बछर का था? तो बूढ़ी का जो नाती था वो सात आठ बछर का था। ढोढ़ा कर माने की हवे है? तो ढोढ़ा का मतलब होता है तालाब बांध, यानी कि ये दोनों ढोढ़ा का मतलब हो जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, छागर गोरखिया आर केतकी फूल में कौन राजा का नाम आयल है? छागर गोरखिया केतकी फूल में कौन सा राजा का नाम आया है? राजा नीलकमल का नाम आया है। केकर लूर आर काम करे के चेठा देख के लोकेक बड़ी बेस लागो हलै? तो चापू के। ककर? चापू के। खूटा भीतर चिया गोटा लोक कथाक मुख्य पात्र रूपे के है? तो खूटा भैया चिया गोटा के मुख्य पात्र कौन है? कौआ इसका मुख्य पात्र है। छाहर कहानी में सीधा साधा बेकैत के हलै? छाहर कहानी में सीधा साधा बेकैत कौन था? देव चौधरी। कौन? देवा चौधरी।
बोनेक लोर मने की हवे है? बोने का लोर मतलब क्या चीज होता है? जंगल का आंसू। रघु बहू के की नाम हले? तो जो रघु के बहू थी उस रघु के बहू का नाम क्या चीज था? रघु के बहू का नाम था फूलसरी। रघु के बहू का नाम था फूलसरी। नावा छोट जिम्मेदार कहानी कोने सुनावे है? तो नावा छोट जिम्मेदार इस कहानी को किसके द्वारा सुनाया जाता है? जगन्नाथ चौधरी के द्वारा सुनाया जाता है। बिहारी के बापे के नाम की रही? तो बिहारी के बाप का नाम क्या चीज रहता है? बिहारी का बाप का नाम झबरू रहता है। अगला प्रश्न है, जिंदगी डोहानी कहनिए की देखवल गेल है? तो जिंदगी का डोहानी जो कहानी है इसमें क्या चीज दिखाया गया है? जिंदगी के डोहानी इसमें शिक्षित बेरोजगार के दुख को दिखाया गया है। किस क्या चीज? शिक्षित बेरोजगार के दुख को दिखाया गया है। गुरदयाल राम केकर घारे काम करे हल? जो गुरदयाल राम है ये किनके यहाँ पे काम करते थे? तो ये गाँव के जमींदार के घर में काम करते थे। कौन सही है? इनमें से कौन सा सही है? चानो वाली चानो गांव के हली, बिल्कुल सही बात है। नेक नियत के साफ हली चानो वाली, बिल्कुल सही बात है। शुक्र महतो घर काम करे हली चानो वाली, ये भी बिल्कुल सही बात है। यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसमें इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इस सेंटेंस को एक बार देखिए, नेक नियत के साफ हली कौन? चानो वाली। और इसी प्रकार आप लोग आप लोगों को नेक नीयत से अपने आप से साफ रहना है, किसी के साथ छल कपट नहीं करना है, जो भी करना है वो पूरी ईमानदारी के साथ करना है, क्योंकि आप लोग एक पढ़े लिखे नागरिक हैं। और वही बात यहाँ पे भी आप लोग कुछ भी है सिर्फ अपने आप सेल्फी अपने आप के लिए प्लीज़ मत सोचिएगा। एक बार जो भी आप लोग वर्क कर रहे हैं, जिस चीज़ की आप लोग चेष्टा कर रहे हैं, उस विषय के बारे में एक बार आप लोग ज़रूर सोचिएगा कि वो तो हम लोग कर रहे हैं ठीक है, दूसरे के ऊपर जो हमारे आगे खड़े हुए हैं उन पर क्या किसी तरह का कोई प्रभाव तो नहीं पड़ेगा। ये चीज़ के बारे में आप लोग को दोनों तरफ से सोचना है। आपको अपने आप को उस जगह पर अपने आप को रख करके देखना है कि आप वहाँ पर होते तो आप क्या करते। और यहाँ से जब इस प्रकार आप लोग सोचने लगेंगे तो वहाँ से आप लोग को आंसर मिलने लगेगा और उस व्यक्ति के साथ आप अपने सामने वाले व्यक्ति के साथ किस प्रकार का व्यवहार करते हैं, इस प्रश्न का हल भी आप लोग को मिल जाएगा। और ये आप लोग का जीवन में काफ़ी बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल्स अदा करना है। अब आप लोग ये भी मत सोचिएगा कि सिर्फ पैसा कमाना है, पढ़ना लिखना है, पैसा कमाना नहीं, वो तो सेकेंडरी मेथड है, पर वो तो आप लोगों की सिर्फ एक सेकेंडरी मेथड है पैसा कमाना। लेकिन एक मनुष्य की ज़िंदगी, जो आप लोग विवेकशील मनुष्य है, आप लोग को विवेकशील क्यों बनाया गया है?
ताकि हर ताकि आप हर एक चीज़ को सोच सकते हैं, हर एक बात विचार कर सकते हैं हर एक चीज़ के ऊपर में। तो आप लोगों को एक सही मनुष्य बनने का आप लोगों से एक अपने आप से ये इच्छा करना चाहिए कि हमें समाज में एक अच्छा दर्पण की तरह, एक अच्छे स्वच्छ साफ सुथरे नेक व्यक्ति की तरह हम लोग को अपने समाज में उभर के आना है। पूरी ईमानदारी के साथ जो भी काम करना है, जिस फील्ड में भी करना है, पूरी ईमानदारी के साथ करना है। वरना आप अभी भी आप लोग अगल बगल में देखते होंगे कि घर बना लिया है पूरा बंगला इमारत, लेकिन उसके बावजूद भी वह खुश नहीं है, वो दिन रात रोते रहता है। वहीं बगल में देखते हैं कि एक दो वक्त का रोटी सिर्फ कमाता है, साधारण सा उनका घर परिवार है, लेकिन वो पूरी खुशहाली के साथ अपनी लाइफ, अपने जो भी परिवार है उसके साथ जीवन व्यतीत करता है। तो मायने ये नहीं रखता कि आप लोग कितना कमा रहे हैं कि क्या कर रहे हैं। बहुत सारे व्यक्ति अभी आप भी देखते होंगे कि जितने अमीर लोग हैं वो हार्ट अटैक से ही उनकी मृत्यु हो जाती है। तो और वो ही गांव में एक साधारण व्यक्ति देखते हैं कि काम करते करते एक सुखद जीवन जीते जीते उसको एक अच्छी सी मृत्यु प्राप्त होती है। तो ये अब आपको थॉट प्रोसेस करना है और हर एक चीज़ को आप लोग बैलेंस वे में प्लीज़ लेकर के चलिएगा। और मैं ये सब इसीलिए कर रहा हूँ चूँकि आप लोग जो कमेंट्स में करते हैं कि पीडीएफ क्यों नहीं देते हैं, सिर्फ वीडियो बना देते हैं, तो आप एक बार सोचिए, आप सिर्फ अपने आप के लिए सेल्फिश तो नहीं बन सकते हैं। आप अपने आप के लिए सोच रहे चलिए पीडीएफ दे दीजिए, लेकिन वहीं दूसरे ओर जो पब्लिशर हैं, लेखक हैं, उनके बारे में भी तो थोड़ा बहुत सोचिए कुछ परसेंट में। आप यदि वहाँ पे रहते और आप ही का बुक को इस प्रकार से पब्लिश कर दिया जाता पीडीएफ फॉर्मेट में, तो आपके ऊपर क्या बीतती। तो उस चीज़ को आप लोग वहाँ पे रख कर के देखिए और उसके अनुसार आप लोग प्लीज़ इस प्रकार मत पीडीएफ के लिए बोलिएगा। ये सब इतना कहने का तात्पर्य यही है कि प्लीज़ आप लोग पीडीएफ के लिए मत बोलिएगा। अगला प्रश्न है, और जहाँ तक मेरे से हो पा रहा है वो चीज़ मैं आप लोग को इस प्रकार वीडियो के माध्यम से इस प्रैक्टिस सेट को पहुँचाने का पूरा प्रयास करूँगा अपनी तरफ से। अगला प्रश्न है, चाबी काठी के लिखवैया के नाम बतावा। तो चाबी काठी लिखवैया के नाम क्या चाहिए? श्री निवास पानूरी। अगला प्रश्न है, चाबी काठी नाटक के प्रकाशक है। चाबी काठी नाटक है, इसके प्रकाशक कौन है? तो चाबी काठी नाटक के प्रकाशक है बालीडीह खोरठा कमेटी बोकारो।
अगला प्रश्न है, चाबी काठी नाटक में प्रस्तावना के लिखले है? तो प्रस्तावना को किसके द्वारा लिखा गया है? अर्जुन पानुरी के द्वारा प्रस्तावना लिखा गया है। चाबी काठी नाटक के कई गो पात्र है? तो चाबी नाटी नाटक में 21 गो पात्र है। कितने पात्र है? 21 गो पात्र है। अगला प्रश्न देखते हैं, काशी फूल झरी गेले आशा मोर टूटी गेले कौन परब कर गीत हके? तो ये करम परब का गीत है। राखी और भैया दूज जैसन कौन परब लागे? तो राखी और भैया दूज जैसन करम परब, जेकर में बहिन सब अपन भाई के लेल पूजा करू हत। नदी घाटी और समुद्र के कछारे कौन सभ्यता पोंगल है? तो नदी घाटी सभ्यता यहाँ पे ये पोंगल है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। सरहुल के मुंडारी कुडुक भाखा के कहल जा है? तो सरहुल के मुंडारी कुड़ुक भाषा की कहल जा है? बा और खदी। देखिए जो मुंडा भाषा है, मुंडा जनजाति लोग सरहुल को बा पर्व से पुकारते हैं और कुडुक जो जनजाति लोग है, कुडुक उरांव लोग, वो सरहुल पर्व को खद्दी के नाम से पुकारते हैं। और संथाल जनजाति के लोग बाहा, संथाल जनजाति के लोग बाहा, मुंडारी जनजाति के लोग बा, कुड़ुक जनजाति के लोग खद्दी और खड़िया जनजाति के लोग जाड़कोर के नाम से पुकारते हैं सरहुल पर्व को। कई बछर के उम्रे व्याकुल जी घर से भाग गया? तो 11 बछर के उम्र पर। व्याकुल जी कलाम ए व्याकुल कौन भाषा के लिखल हत? तो ये हिंदी भाषा में लिखले हत। अजीत कुमार झा जी के माई के नाम की लागे? अजीत कुमार जी के माँ का नाम कुसुम बाला देवी है। कौन काल के खोरठा में झा जी के काल कहल गेले? तो 1975 से 2000 के बीच में झा जी के काल कहल कहल गेले। अगला प्रश्न है, एकर में कौन रचना पानुरी जी के लिखल नाय लागे? तो इसमें कौन सा रचना है जो कि पानुरी जी के द्वारा नहीं लिखा गया है? वह है केतकी फूल। कुसमी केकर लिखल रचना लागे? तो कुसमी ये किसका लिखा हुआ रचना है? ये है श्रीनिवास पानुरी जी की रचना। अगला प्रश्न है, दक्षिण बिहार की लोक भाषा खोरठा दैनिक आवाज पत्रिकाएं कधिया छपल हले? तो ये कधिया छपल था 7 जून 1992 ईस्वी को। सुलग साय खंड काव्य में कई गो सर्ग या खंड पावा है? तो सुलग साय इसमें 11 गो सर्ग इसमें यह खंड पाया जाता है। दसौंधी जी के कौन बछर मास्टर से रिटायर करला? तो दसौंधी जी के कौन बछर मास्टर से रिटायर करला? तो 2003 ईस्वी में।
अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, दसौंधी जी पहिल खोरठा कहनी हके। दसौंधी जी का पहला खोरठा कहनी है महुआ। एकर में कौन रचना श्याम जी के लागे? इनमें से कौन सा रचना श्याम जी का है? खोरठक लोकगीत बिल्कुल सही, चेनरक मुंडे बेल बिल्कुल सही, टहलू दादा के हाँक बिल्कुल सही, यानी कि ऑप्शन नंबर डी ये सभी। श्याम जी के रचल हिंदी रचना की हके? तो श्याम जी का जो रचना हिंदी है वह कौन सा है? दोस्ती की मिठास। अगला प्रश्न है, एकर में कौन रचना परमाणिक जी के नाय लागे? तो इनमें से कौन सा रचना परमाणिक जी का नहीं है? तो वह है सुलग साय। इसके अनुसार हम लोग परमाणिक बात करते हैं वो चित्रा रानी है, मध्य गंगा है, खोरठा लोक साहित्य है। अगला प्रश्न है और इस प्रैक्टिस सेट का ये अंतिम प्रश्न है, परमाणिक जी के रचना रचल गीत संग्रह के की नाम लागे? परमाणिक जी जो रचल गीत संग्रह है उसका नाम क्या अच्छी है? उसका नाम है बेलंदरी। और इस प्रकार जब आप बुक परचेज कीजिएगा तो आप लोग प्रैक्टिस सेट के ही नीचे इस प्रकार ओएमआर शीट देख पा रहे होंगे, जहाँ पे डायरेक्ट उसी प्रैक्टिस सेट को इस ओएमआर बेस्ड के थ्रू आप लोग वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ओएमआर बेस्ड के साथ प्रैक्टिस करना एक बहुत ही अपने आप में समझिए ये प्रैक्टिस लेवल वाला है, चूँकि आप लोग का एग्जामिनेशन भी ओएमआर बेस्ड पर ही होगा। तो चूँकि इसमें आप लोग का चार से पाँच मिनट तो खपत होगा ही, चूँकि हर एक बॉक्स को इस प्रकार आप लोग को ब्लैक पेन से रंगने का समय है, तो वो समय आप लोग को चार पाँच मिनट और वो सारा एक्सरसाइज प्रैक्टिस आप लोग को इसी प्रैक्टिस सेट करने के दौरान ही आप लोग को मिल जाएगा। बाकी ये प्रैक्टिस सेट किस प्रकार से लगा, ये इस प्रश्नों को किस प्रकार लेवल से यहाँ पे टफ, मॉडरेट, इजी किस प्रकार से प्रश्नों को यहाँ पे सेट किया गया है, इस लेवल को आप लोग देख सकते हैं। और बाकी प्रैक्टिस सेट के बारे में ज़रूर आप लोग अपना फीडबैक दीजिए, जिससे हो सके जो पब्लिकेशन है उस फीडबैक को देख सके और उनको भी ये प्रेरित मिल सके, उत्साह मिल सके आने वाले और भी प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए लाने के लिए। बाकी चलिए हम लोग इस सेशन को यहीं पे हम लोग समाप्त करते हैं। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट आप लोग को भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो जो नए कैंडिडेट है सबसे पहले इस चैनल से आप लोग जुड़ जाइए।